नमस्कार, मैं हूं केशव तिवारी और अलग अंदाज में ही रहती हैं खबरें हमारी। मध्य प्रदेश सरकार के बहुप्रतीक्षित सूची जल्द आने का अब मार्ग खुल गया है। एसपी से डीआईजी पद पर प्रमोशन पाने वाले प्रस्ताव को केंद्र सरकार से मंजूरी नहीं है। बावजूद इसके नए साल में प्रदेश को नए 15 डीआईजी मिलेंगे। ज्ञात हो 2009 बैच के 15 आईपीएस का डीआईजी बनना लगभग तय माना जा रहा है, क्योंकि अभी डीआईजी के 15 पद खाली हैं। दो डीआईजी पदोन्नत होंगे, जबकि दो डीआईजी रिटायर्ड होंगे। इसके अलावा राज्य सरकार ने 10 डीआईजी के अतिरिक्त पद पर पदोन्नति का प्रस्ताव भेजा था। इससे 2009 बैच के सभी आईपीएस डीआईजी बन सकते हैं। इस प्रस्ताव को मंजूरी मिलने की उम्मीद में डीपीसी की गई थी। गृह मंत्रालय ने 28 नवंबर को सरकार को जवाब भेजा है कि आईपीएस नियमावली वेतन वृद्धि 2016 के अनुसार मध्य प्रदेश संवर्ग के आईपीएस अधिकारियों के रिक्त पदों को भरा जाए। राज्य ने केंद्र को कुल 26 पदों के लिए प्रस्ताव भेजा था। 26 पदों के लिए प्रस्ताव मंजूर नहीं हुआ। केंद्र की अनुमति के अनुसार 15 पदों पर ही पदोन्नति हो सकेगी। 13 अफसरों को जनवरी 2023 से पदोन्नति मिलेगी। चौदहवें क्रम के अफसर को अप्रैल 2023 और पंद्रहवें क्रम के अफसर को जून 2023 को पदोन्नति मिल सकती है। नए साल में प्रमोशन के बाद एसपी नवनीत भसीन रीवा, तरुण नायक सागर, मुकेश कुमार श्रीवास्तव सीधी, मोनिका शुक्ला विदिशा, सुनील कुमार जैन कटनी, अवधेश गोस्वामी राजगढ़ डीआईजी पद पर प्रमोट हो सकते हैं। आपको हमारी खबरें कैसी लगती हैं कमेंट बॉक्स में आके कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। यदि आपको हमारी खबरें अच्छी लगती हैं तो Vishal Khabar चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।